lalu yadav की राजनीति उनके परिवार तक सीमित हो जाती है। लालू यादव अपने परिवार के बारे में पहले सोचते हैं और उसके बाद अपने पार्टी के बारे में सोचते हैं। पहले वो सोचते हैं कि अपने परिवार के किस सदस्य को कहां से राजनीतिक तौर पर सेट कर दिया जाए, उसके बाद वो सोचते हैं कि पार्टी का कौन ऐसा नेता है जिसको सेट करना है। तो अब लालू यादव अपने परिवार के लिए कुछ ऐसे लोकसभा हैं जिनको वो चयनित कर चुके हैं और उसको वो सुरक्षित करना चाहते हैं, इसलिए लालू यादव लगातार प्रयास कर रहे हैं। दो लोकसभा सीट तो ऐसा है जो कि उनका अप, मतलब कि अपना विरासत है और उस विरासत को भी बचाना जरूरी है और उस विरासत को बचाने के लिए भी लालू यादव प्रयास कर रहे हैं। और एक ऐसा लोकसभा है जहां से वो अपनी किस्मत जो है वो आजमाना चाहते हैं। और अब तीनों लोकसभा के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे, सब कुछ अच्छे से बताएंगे कि आखिर लालू यादव ये तीनों लोकसभा सीट किसके लिए तैयार कर रहे हैं और क्यों सुरक्षित कर रहे हैं। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि लालू यादव तीन लोकसभा सीट को सुरक्षित कर रहे हैं। तीन में से दो लोकसभा सीट ऐसा है जो लालू यादव का विरासत रहा है, जिसको लालू यादव भाजपा के पंजों से निकालना चाहते हैं। और एक लोकसभा ऐसा भी है जहां पर भाजपा का कब्जा है, उसको भी भाजपा के पंजों से निकालना चाहते हैं। लेकिन उस वो लोकसभा लालू यादव का विरासत नहीं है, लेकिन वहां पर यादवों का बोलबाला जरूर है। इसलिए लालू यादव चाहते हैं कि उस लोकसभा पर भी उनका हक हो, उनका मतलब अधिकार हो, उस पर कब्जा हो जाए। और लालू यादव अब इसके लिए प्रयास करना शुरू कर चुके हैं। जहां एक तरफ आप देख रहे हैं, सबसे पहला है पाटलिपुत्र लोकसभा सीट। जी हां, पाटलिपुत्र लोकसभा सीट लालू यादव की विरासत है। लालू यादव यहां से सांसद रहे, इनके पार्टी के नेता यहां से सांसद रहे और अब इनकी बेटी यहां से दो बार चुनाव हार चुकी हैं। वर्तमान में अभी भारतीय जनता पार्टी का यहां पर कब्जा है। रामकृपाल यादव यहां से सांसद हैं और लालू यादव ये चाहते हैं कि ये सीट भाजपा के पंजों से बाहर निकल जाए। लालू यादव लगातार प्रयास कर रहे हैं कि पाटलिपुत्र लोकसभा सीट इस बार भाजपा के पंजों से निकले और लालू यादव का उस पर कब्जा हो। लेकिन इसके पीछे एक और बड़ा कारण है, misa bharti यहां से चुनाव लड़ते आई हैं और misa bharti जो है चुनाव लड़ती हैं और जैसे ही हारती है फिर वो पाटलिपुत्रा को भूल जाती हैं, पाटलिपुत्रा वो आती ही नहीं है। और शायद यही एक बड़ा कारण है कि बार-बार वो यहां से चुनाव हार जाती हैं। और इस बार लालू यादव ये प्रयास कर रहे हैं कि misa bharti यहां से चुनाव ना लड़े, लालू यादव की पार्टी से रीतलाल यादव यहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं। लेकिन लालू यादव ये भी देख रहे हैं कि पारिवारिक सीट जो है वो हाथ से नहीं निकलना चाहिए, तो लालू यादव अपने परिवार के लिए भी इस सीट को मजबूत कर रहे हैं। और उसके बाद अब आते हैं दूसरा सीट। दूसरा सीट है उजियारपुर, जिसको लालू यादव नए तौर पर तैयार कर रहे हैं। उजियारपुर लोकसभा सीट से आपको नित्यानंद राय जो हैं, जो कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं, वो यहाँ से सांसद हैं और लालू यादव अब चाहते हैं कि नित्यानंद राय को इस बार ये बताया जाए कि यहाँ पर यादव जो है वो यादव सिर्फ और सिर्फ लालू यादव को वोट करेगा। इसलिए लालू यादव अपने परिवार के किसी सदस्य को यहाँ से चुनाव लड़ाना चाहते हैं। खबर ये आई थी कि तेजस्वी यादव की पत्नी को उजियारपुर से उतारा जाएगा, यानी कि पाटलिपुत्र लोकसभा से misa bharti, वहीं दूसरी तरफ उजियारपुर लोकसभा से तेजस्वी यादव की पत्नी राजश्री को मैदान में उतारा जाएगा। अब उजियारपुर लोकसभा सीट का समीकरण ये है कि यहाँ पर यादवों की संख्या जो है वो निर्णायक भूमिका में है। यादव ही तय करते हैं कि किसको वोट करना है और किसको नहीं करना है। उसके बाद कुशवाहा की संख्या जो है वो निर्णायक भूमिका में है। तो एक तरीके से यादव जो है वो तो यादव के नाम पर लालू यादव को वोट कर देगा, कुशवाहा नीतीश कुमार के नाम पर वोट कर देगा, कुर्मी कुशवाहा जो है ये नीतीश कुमार के नाम पर वोट कर देगा और उसके बाद मुसलमानों की भी संख्या अच्छी खासी है तो वो भी लालू यादव के नाम पर वोट कर देगा। यानी कहीं ना कहीं अगर सभी जगह से वोट मिल जाएगा तो उजियारपुर से तेजस्वी यादव की पत्नी जो है वो जीत जाएगी। और उसके बाद तीसरा नाम आ रहा है सारण लोकसभा क्षेत्र का। सारण लोकसभा से इस बार हो सकता है अगर बात बन गई तो तेज प्रताप यादव को मैदान में उतारा जाएगा और अगर तेज प्रताप यादव मैदान में नहीं उतरते हैं तो लालू यादव की वो बेटी जिसने लालू यादव की जान बचाई है अपना किडनी देकर, उस बेटी को सारण लोकसभा से लालू यादव मैदान में उतार सकते हैं। ऐसी खबरें चल रही हैं कि rohini acharya को लालू यादव मैदान में उतार सकते हैं और जब rohini acharya को सारण लोकसभा सीट से उतारा जाएगा, यानी कि लालू यादव के घर की तीन महिलाएं इस बार मैदान में होंगी। तीन महिलाएं का मतलब होता है कि misa bharti, राजश्री और उसके बाद आपको आ जाइए कि लालू यादव की बेटी rohini acharya, ये तीनों मैदान में होंगी। और अब खबर ये है कि लालू यादव इन तीनों सीटों को सुरक्षित कर रहे हैं अपने परिवार के लिए। लालू यादव ने साफ तौर पर अपने पार्टी के नेताओं को ये इशारा कर दिया है कि इन लोकसभा सीट को छोड़कर आपको जहां से तैयारी करना है आप करिए। और अब खबर ये है कि लालू यादव एक तरीके से सारण में जाकर ये इशारा भी कर दिए, छपरा में वो जाकर ये इशारा कर दिए कि सारण लोकसभा सीट पर उनका भाई कब्जा है, वो उनका रहेगा, वो भाजपा के चंगुल से उसको निकालना चाहते हैं। पाटलिपुत्र में तो वो लगातार वो एक तरीके से पटना का भ्रमण कर रहे हैं, तो पाटलिपुत्र पर उनकी निगाहें जो है वो टिकी हुई है और रीतलाल वहां से फील्डिंग जो है वो कर रहे हैं और रीतलाल कह रहे हैं कि हम घूम रहे हैं तो हम अपने लिए नहीं घूम रहे हैं, हम एक तरीके से मीसा दीदी के लिए घूम रहे हैं और अगर मीसा दीदी का आशीर्वाद मिला तो हम भी मैदान में उतर सकते हैं, नहीं तो हम मीसा दीदी को जिताएंगे। तो एक तरीके से लालू यादव का इशारा है कि पाटलिपुत्र लोकसभा जो है वो misa bharti जो है वो लड़ेंगे। हालांकि misa bharti राज्यसभा सांसद है, लेकिन उनका मानना है कि भैया हम लोकसभा जीतकर सदन में जाएंगे। उसके बाद उजियारपुर का नाम, उजियारपुर का नाम इस मायने में आ रहा है कि तेजस्वी यादव की पत्नी हो सकता है कि वहां से चुनाव लड़े, क्योंकि उजियारपुर लोकसभा में सबसे अधिक विधायक राजद के हैं और राजद का वहां पर बोलबाला अच्छा खासा है, तो इसलिए तेजस्वी यादव ये प्रयास करेंगे कि इस बार उजियारपुर से उनकी पत्नी चुनावी मैदान में उतरे और पहले बार में सफल हो जाए। अब आगे देखिए क्या होता है। इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.